Hey everyone, welcome back to my YouTube channel YONEEK CLASSES। तो आज हम क्लास 11th का अपना जो SOSE है उसका STEM का सिलेबस देखेंगे, ठीक है। SOSE आप सभी जानते हैं, School of Specialised Excellence। तो इसके Entrance टेस्ट का सबसे पहले हमें STEM का यानी कि science, technology, engineering and mathematics का क्या देखना होगा, सिलेबस देखना होगा, तभी हम अपनी जो प्रेपरेशन है एग्ज़ाम के लिए वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि STEM जो 11th क्लास है STEM, उसमें क्या होगा, उसमें आपके टू वो चॉइस होंगी, आपके पास टू चॉइस होंगी, ठीक है। फर्स्ट आपके पास होगी इंजीनियरिंग की एंड सेकंड आपके पास होगी मेडिकल की। तो जो बच्चा इंजीनियरिंग के लिए कोर्स करना चाहता है यानी कि इलेवन ट्वेल्थ जो है वो इंजीनियरिंग से करना चाहता है, अपने आगे के फ्यूचर के लिए वो इंजीनियर लाइन जो है वो पकड़ना चाहता है, तो उसका सिलेबस अलग है। और जो बच्चा मेडिकल लाइन में जाना चाहता है इलेवन ट्वेल्थ से फिर आगे फ्यूचर में, तो वो उसका जो सिलेबस होगा वो अलग होगा, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले एग्जाम पैटर्न की, क्योंकि सिलेबस चाहे अलग हो बट पैटर्न आपका एक ही रहता है, सेम ही रहता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करती हूँ एग्ज़ाम पैटर्न की, तो आपका जो एग्ज़ाम होगा Entrance test SOSE school में एडमिशन पाने के लिए, तो वो आपका थ्री आवर्स का होगा, राइट। थ्री आवर्स का आपका ये जो Entrance टेस्ट है वो होगा तीन घंटे का। एंड इसमें आपको क्या मिलने वाला है, इसमें आपको मिलने वाले हैं एमसीक्यूज, ठीक है। इसमें आपको एमसीक्यूज मिलेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, यानी कि क्वेश्चन है एंड then फिर उसके नीचे चार ऑप्शंस है एबीसीडी में, और आपको कोई एक करेक्ट आंसर जो है वो चूज करना है, ठीक है। आई होप अभी तक आपको एग्जाम पैटर्न अच्छे से क्लियर हो गया होगा, आपका ये एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। अब बात करते हैं सबसे पहले कि जो इंजीनियरिंग है हमारे, जो भी बच्चे STEM में इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, ठीक है, इंजीनियरिंग को मैं यहाँ पे ई से डिनोट कर रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा, इंजीनियरिंग को ई से डिनोट कर रही हूँ, ठीक है। तो अब बात करते हैं अपने इंजीनियरिंग के सिलेबस के बारे में। जो बच्चे इंजीनियरिंग से करना चाहते हैं इलेवन ट्वेल्थ, उनका क्या सिलेबस रहने वाला है। तो आपका जो सिलेबस है वो क्या होगा, इसमें आपको मैथमेटिक्स जो है वो करनी होगी, ठीक है। मैथमेटिक्स करनी है आपको, मेंटल एप्टीट्यूड करना है आपको क्लास टेंथ का, right. Mathematics and mental aptitude आपको क्लास टेंथ का जो है करना है। बात समझ में आ रही है। साथ ही साथ आपको टेंथ की साइंस भी करनी है, ठीक है, मैथ्स करनी है, मेंटल एप्टीट्यूड करना है एंड आपको क्या करनी है, टेंथ की साइंस करनी है। ये तीनों ही चीज़ें आपको करनी है। एंड आपका जो मैथ्स एंड साइंस है वो बेसिकली आपके टेंथ के सिलेबस से पूछा जाएगा। आप अपने टेंथ के सिलेबस को अच्छे से कर लीजिए मैथ्स एंड साइंस का, उससे आपका जो पेपर है वो आने वाला है, ठीक है। अब बात करेंगे हम अपने मेडिकल वाले बच्चों के लिए, यानी कि जो मेडिकल लाइन से स्टैम्प करना चाहते हैं, इलेवन ट्वेल्थ में मेडिकल लाइन से अपना जो एडमिशन है वो कराना चाहते हैं, तो उनके लिए बात करते हैं। तो अब मैं आपका जो मेडिकल है उसको किससे डिनोट करूंगी, एम से डिनोट करूंगी, ठीक है। जो आप स्टैम है लेने वाले हैं बच्चे, उसमें भी आप सभी क्या लेने वाले हैं, मेडिकल लेने वाले हैं। वो बच्चे ध्यान से अपना जो सिलेबस है वो सुन लीजिए। हाँ जी, तो आपका मेडिकल में क्या क्या आने वाला है। मेडिकल से अगर आप Entrance टेस्ट देना चाहते हैं तो आपका इसमें पूछा जाएगा फिजिक्स, ठीक है, आपकी केमिस्ट्री पूछी जाएगी एंड आपकी बायोलॉजी जो है पूछी जाएगी, प्लस आपका मेंटल एप्टीट्यूड जो है वो पूछा जाएगा, मेंटल एप्टीट्यूड। ये चीज़ें आपकी पूछी जाने वाली हैं। फिजिक्स पूछी जाएगी, केमिस्ट्री पूछी जाएगी एंड बायोलॉजी पूछी जाएगी। एंड अगर आप यहाँ पे ध्यान से देख पा रहे हैं तो ये जो तीन चीज़ें हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, ये आपकी बहुत डीपली पूछी जाएंगी बिकॉज आप मेडिकल चूज़ कर रहे हैं और मेडिकल का एडमिशन के लिए आप एग्जाम दे रहे हैं। अब बात करते हैं कि ये तीनों चीज़ें आपकी कहाँ से आने वाली है। तो अभी तक आपने अपनी टेंथ क्लास कंप्लीट कर ली है, तो ऑफकोर्स बात ये है कि आपका जो टेंथ का सिलेबस है फिजिक्स का, केमिस्ट्री का एंड बायोलॉजी का, वो आने वाला है इस टेस्ट में, ठीक है। टेंथ से ही आपका सिलेबस, जो टेंथ का पूरा सिलेबस है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, उसको बिल्कुल अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए, बिल्कुल अच्छे से टिप्स पे कर लीजिए कहूँ तो, उसी से आपका जो एडमिशन है, सिलेक्शन है, वो हो सकता है इसमें, इस स्कूल में, SOSE में। तो यहाँ से आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि मेडिकल का सिलेबस क्या है एंड इंजीनियरिंग का सिलेबस क्या है। और अगर आपको स्कूल ऑफ स्पेशलाइज्ड के बारे में और अच्छे से जानना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है हर अलग-अलग स्ट्रीम के लिए, तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ से जाके चेक कर लीजिए, ठीक है। और आपको बता दिया जाता है कि हमारे चैनल पर आपके लिए तैयारी कराई जाती है SOSE की, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस, जिससे कि न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। एंड साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। हम मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अगर कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल पूछ सकते हैं, आपकी पूरी पूरी हेल्प की जाएगी। Thank you so much for watching this video.